पूरी तैयारी हो चुकी है जैसा कि आप लोग जानते हैं स्टेट एलेक्शन कमिशन के तरफ से 17 नोवेंबर को नोटिफिकेशन आया था जिसके तहट जी एचमसी एलेक्शन की तैयारी शुरू हुई थी और उसके बाद पिछले लगभाग 12 दिनों में हम लोगों ने मिलकर रेवन्यू डिपार्ट्मेंट के साथ जी एचमसी के साथ पूरे पुलिटकल पाटीज के साथ, सिटिजन के साथ मिलकर ये पूरा कैमपेइनिग पीरियड बहुत अच्छे तरीके से, पीसफुल तरीके से, कॉडियल अट्मॉसफेर में हुआ, इसके लिए हम सभी पॉलिटकल पाटीज, सिटिजन्स, हमारे डिपार्ट्मेंट के शुक्रियादा करते हैं कि इलेक्शन कमिशन के तरफ से आज एक नया सर्कुलर आया है जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे जिसके तहत हिदायत दी गई है कि पोलिंडे डेट आफ पोल याने की फर्स दिसंबर को पोलिटिकल पार्टीज पोलिटिकल लीडर्स वोटर्स सबके बारे में क्या मॉडल कोड अफ कंड़क्ट होना चाहिए जहां तक टोटल फ्रेमवर्क का सवाल है तो अपने पास टोटल 89 वार्ट से हैं हैधराबाद में और 2016 के कंपैरिजन में 817 पोलिंग स्टेशन एक्स्ट्रा हुआ जिसमें की अब टोटल नंबर है 4979 नॉर्मल, सेंसेटिव, हाइपर सेंसेटिव और क्रिटिकल ये चार कैटेग्रीज है नॉर्मल में 2146, सेंसेटिव 1517, हाइपर सेंसेटिव 1138 और क्रिटिकल 167 स्मूथ कंड़क्ट ऑफ एलेक्शन के लिए जो स्टैटिक सर्वेलिंस टीम है, एसस्टी, टोटल अपने पास 15 है, जिसमें इच स्टैटिक सर्वेलिंस टीम का स्ट्रेंग्ट, वन सब इंस्पेक्टर, वन हेड़ कॉंस्टेबल, टू पीसीज, टोटल फोर, नंबर ओफ पानिंग इसकोर्ड फैनर है, जिसका भी स्ट्रेंग्ट यही रहेगा, वन एसाई, वन हेड कॉंस्टेबल, टू पीसीज, टोटल अपने पास सिटी में 116, 116 है, जिसमें उनका स्ट्रेंग्ट, वन इंस्पेक्टर, वन पीसी, एन हाफ सेक्शन अफ आप पिलीस, बिएक् वन सेक्शन आम्ड पुलीस मोबाइल पार्टी जो की अपने रूट पे मुश्ताइद रहेगी उसके लिए 406 मोबाइल टीम्स जिसमें 1 SI, 2 PC's and 1 आम्ड PC बॉर्डर एरिया का चेक्पोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है जिसके लिए हमारे पास टोटल कितने हैं चाहन? 29 चेक्पोस्ट है जिसमें स्ट्रेंग्ट 1 इंस्पेक्टर, 1 SI, 2 PC and half section of force DRC, ballot box, guards के लिए 15 places हैं जिसमें स्ट्रेंग्ट 1 इंस्पेक्टर, 4 HC, 12 PC and 1 platoon of TSSP उस दिन अगर कुछ investigation की ज़रूरत पड़ी, police station में या कहीं भी तो हर police station, हर टोटल 34 investigation team है और interception team for prompt response अपने पास 65 interception team है हमारे additional CP traffic के तरफ से traffic interception team भी बनाई गई है और 100 interception team traffic की रहेगे hypersensitive picket important areas में 293 जिसका strength है one head constable, one PC, one home guard and two armed PC sensitive picket 387 जिसमें one head constable, one PC and one home guard scale of deployment के बारे में हमारे कुछ press के दोस्तों ने पूछा था तो जो critical area है जिसको critical हम लोग declare किये है polling station उसमें six armed है, hypersensitive two plus two, sensitive one plus two, normal one plus one election of state election commission के तरफ से जो enforcement drive के लिए हम लोगों को आदेश दिया गया था तो उस हुकम के मुताबिक पिछले 12 days में हम लोगों ने 4187 license arms deposit हुए है, persons bind over, rowdy sheeters, history sheeters और इस तरह के जो bad hats हैं, बदमाश लोग है 3066 उनको binding over हुआ, non-bailable warrant, particularly bodily offense में, total 48 execution हुआ और cash seizure, जैसा कि आप लोग जानते हैं, 1,45,34,000 से लगबख ज्यादा हुआ है cash seizure इसके अलावा, bikes, ganja, narcotics, IMFL, liquor seizure, 10,00,000 रुपे से ज्यादा का हुआ है और total 55 cases, criminal cases, FIR book हुए इस पूरे बंदोबस्त में हम लोगों ने लगबख हजार से ज़्यादा क्या उसको कहते हैं, March, पैदल यात्रा, पैदल दौरा, रोड शो, पब्लिक मीटिंग, ये सब भी हम लोग और्गनाईज किये इस बार हमारे IT cell के तरफ से कुछ नई initiative भी की गई है, जैसा कि आपको शुरू में बताया गया, हमारे additional CP law and order के initiative से इस बार पूरा बंदोबस्त scheme, एक electronic format में सभी constable officer से लेके उपर तक सब को दिया गया है, जिसमें की communication flow, किस से contact करना है, किस से मदद लेना है, coordination के लिए दूसरे department का क्या है, ये पूरा सब electronic format में सभी लोग को available रहेगा, जो officers बाहर से आये हैं, बंदोबस duty के लिए, उनको भी ये दिया जाएगा, हमारी IT cell, जो की हैदराबाद city police की backbone है, और हमारे IT cell के जो इंचार्ज है, राजा वेंकर ट्रेड़ी, उनके initiative से, पूरे polling station का geotagging हो चुका है, जिससे कि हमारे patrol vehicle, outside officer सबको बहुत convenient होगा, और इसके साथ साथ हमारी जो social media team है, वो social media के हर platform, facebook, youtube, twitter, whatsapp, सबको regularly monitor करती रहती है, और हमारे जो CCTV monitoring team है, 24 hours, सभी viewing center, 30 से ज़्यादा viewing center police station में है, पूरे ACP office, DCP office, CP office में जो command and control center है, round the clock, ये लोग उसकी monitoring करेंगे, जो dial 100 का system है, उसका एक GPS-based patrol vehicle से integration भी किया गया है, and that is also working very well, इसके अलावा, post polling, जो counting का होगा, उसका हम लोग detail बाद में बताएंगे, और last में public से एक हमारी appeal है, जैसा कि आप जानते हैं, polling का time morning 7 a.m. से evening 6 p.m. तक है, तो आप सबसे पहले तो गुजारिस है कि आप बिना किसी hesitation के, बिना किसी खौफ के, अपने designated polling station पे आएं, vote करना आपका हक है और आपकी जिम्मेवारी भी है, है, हैदराबाद आज इस मुकाम पे पहुँचा है, वो इसलिए कि जिसमें हमारे हर एक citizen का contribution रहा है, इसलिए हैदराबाद को और उचे मुकाम पर ले जाने के लिए, हम आप सबसे गुजारिस करते हैं, कि आप जरूर आईए, हर eligible voter जरूर आए और अपना हक जो है vote करने का, उसका वो अदा करें, आज, शाम को 6 बजे के बाद, state election commission के तरफ से जो guidelines निकली है, उसके मताबिक 6 बजे के बाद election campaigning बंद है, 6 बजे के बाद, मैं सभी political parties, political leaders से गुजारिस करता हूँ, कि 6 बजे के बाद, आप कोई भी campaigning नहीं करें, वो illegal होगा, और खास करके, जो बाहर से leaders आये हैं, जो बाहर से supporters आये हैं, जो बाहर से campaigning करने के लिए आये हैं, आज, शाम को 6 बजे के बाद, वो हैदराबाद शहर छोड़ कर अपने, अपने जगा चले जाएं, 6 बजे के बाद, election से related जो भी बाहर की लोग आये हैं, leaders, campaign, उनका यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है, चुकि election 6 बजे के बाद खतम हो चुका है, जहां तक पोल्डे का सवाल है, State Election Commission की guidelines के मताबिक, हर candidate को केवल एक गाड़ी की इजाजत है, और उस गाड़ी में, उसी गाड़ी में उनका election agent भी बैठेगा, उसके लिए अलग गाड़ी नहीं है, इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि जिसके पास permit, वेहिकिल permit अगर नहीं issue हुआ है अभी तक, तो GHMC के जो deputy commissioners हैं, उनसे permit issue करें, और अपनी गाड़ी की front wind skill के left side में, उसको display करें, पोस्ट करें, जिससे कि police officers को पता चले कि ये valid गाड़ी है, permitted गाड़ी है. जो voters अपनी personal गाड़ी में आ रहे हैं, vote डालने के लिए, वो आ सकते हैं, लेकिन उनसे गुजारिश है, कि वो अपनी गाड़ी वो polling station से 200 meters की दूर पर पार्क करें, और फिर वहाँ से पैदल polling station में जाकर vote डालें. किसी भी गाड़ी में voters को group में लेकर आना allowed नहीं है, कोई taxi, कोई van, कोई tractor में commercially अगर कोई voters को लेकर आ रहे हैं, तो वो illegal माना जाएगा, उनके खिलाफ कानूनी कारवाई की जाएगी और गाड़ी भी जब्त की जाएगी. लिकर शॉप उस दिन बंद है, पूरे लिकर शॉप के लिए हम लोगों ने notification भी निकाला है, सबी से गुजारिस करता हूँ, कि वो लोग बंद रखें। हमारे city police और बाहर के officers मिलाकर, लगभग 22,000 police officers का deployment रहेगा, और हम पूरी उमीद करते हैं कि public cooperation, political parties, political leader के cooperation और हमारे police officers के service से हम लोग मिलकर G.H.M.C. election को successful और peaceful रखेंगे. Thank you so much.